हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी baegan corma। एक बार अगर ये baegan corma की सब्ज़ी खाएंगे ना तो आपकी भी ये सब्ज़ी फेवरेट हो जाएगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने करीब 500 ग्राम ये छोटे वाले जो हल्के से पतले वाले होते हैं baegan, ये लिए हैं। आप यहाँ पर छोटे साइज़ के कोई भी baegan यूज़ कर सकते हैं। baegan को अच्छे से धो लिया है। अब हमें बीच से इन्हें कट करना है। इनमें हमें बहुत ज़्यादा लास्ट तक कट नहीं करना है, बस आधे से ज़्यादा इन्हें कट करना है कुछ इस तरीके से। और इससे ये अच्छे से चेक भी कर लेना ताकि कीड़े मकोड़े ना हों। और अच्छे से सारे baegan को कट करके साइड में रख देंगे। अब हमें इसका मसाला बनाने के लिए क्या करना, कुछ कलियां लहसुन की ली हैं, इसके साथ मूंगफली के दाने, दो हरी मिर्च और अदरक। अब इन सभी चीज़ों को डाल देंगे मिक्सी के जार में। इसके साथ ही हमने यहाँ पे एक कच्ची कैरी ली है। कच्ची कैरी ना हो तो आप इसकी जगह दो चम्मच दही भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है। इन सभी चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे। साथ में हमने कढ़ाई को गरम करने रख दिया है। कढ़ाई में डाल देंगे तेल। तेल अच्छे से गरम हो जाए तब इसमें डाल देंगे baegan। जो baegan को हमने कट करके रखा था वो baegan डाल देंगे, क्योंकि baegan को हमें हल्का सा फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, इतना फ्राई करना है कि baegan का कलर चेंज हो जाए। इससे ये अच्छे से पक जाएंगे और इनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये वाला स्टेप ज़रूर से फॉलो करिएगा। baegan को अच्छे से फ्राई करना है। और देखिए हमने baegan को कितना फ्राई किया है कि इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। बस baegan फ्राई हो गए हैं तो बस baegan को बाहर निकाल लेंगे। अब baegan को बाहर निकाल लेंगे और जो ये तेल बचा है कढ़ाई में, इसी में हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने कट कर लिया था लच्छों में और इन्हें डालकर हमें प्याज को फ्राई करना है। baegan corma बनाने के लिए बेसिक दो पेस्ट बनते हैं, एक तो टमाटर वाला बनता है और दूसरा ये प्याज वाला। प्याज को हमें अच्छे से फ्राई करना है, तब तक फ्राई करना है जब तक प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। बीच-बीच में प्याज को अच्छे से चलाते रहिएगा ताकि प्याज बिल्कुल भी जले नहीं। इस तरीके से फ्राई करेंगे तो प्याज जलेगा नहीं, प्याज की बहुत अच्छी खुशबू आएगी और ये सब्ज़ी जब बनेगी वो बहुत टेस्टी बनेगी। तो इस तरीके से हाई फ्लेम पे चलाते हुए प्याज को हमें अच्छा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है तो बस इसे हम निकाल लेंगे। इसे निकाल कर ठंडा करके हमें इसे भी ग्राइंड कर लेना है। ये एकदम पेस्ट जैसा बनकर तैयार हो जाएगा। अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी डालकर इन्हें ग्राइंड कर सकते हैं, वैसे ऐसे भी ग्राइंड हो जाता है।
प्याज को निकाल लिया है। अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और बढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच मेथी के दाने। इससे baegan में बहुत अच्छा अच्छा सा टेस्ट आता है और ये जो ना baegan बादी होते हैं उसमें भी ये कम अच्छा टेस्ट आता है और अच्छा सा हेल्पफुल रहता है, baegan बादी नहीं करते। आधा चम्मच ज़ीरा डाल दिया और एक तेज़ पत्ता तोड़कर डाल दिया। अब जो हमने टमाटर वाला पेस्ट बनाया था, टमाटर मूंगफली के दानों वाला, वो पेस्ट हमें पहले डालना है क्योंकि उसमें सारी चीज़ें ऑलरेडी कच्ची हैं, तो वो टेस्ट, वो पेस्ट पहले डालकर हमें इसे भूनना है। तो अच्छे से मिलाते हुए तेल में हमें इसे अच्छे से भूनना है। जब ये अच्छे से भूनने लगे तब इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला और इसके साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक अपने हिसाब से डालिएगा, जितना आप खाते हो उस हिसाब से नमक डालिएगा। तो नमक डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और इसके साथ ही मसाले भी अच्छे से भुन जाएंगे। इसमें ना काजू या फिर मूंगफली का इस्तेमाल करते हैं तो ये मसाला नीचे चिपकने लगता है, तो इसे बराबर चलाते हुए भूनेंगे ताकि कढ़ाई के तले में मसाला चिपके नहीं। और इस तरीके से अच्छे से भुन गया है मसाला, तो इसमें जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। और ये कुछ इस तरीके से हमारा प्याज का पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। इसे भी मसालों के साथ अच्छे से भूनेंगे। अच्छे से मिक्स करते हुए हमें दो से तीन मिनट इसे अच्छे से भूनना है सभी मसालों के साथ। और ये जब तेल छोड़ने लगे तभी ये अच्छे से पक जाएगा। ये मसाला बनाने में थोड़ा सा समय लगता है। जब ये इस तरीके से baegan corma बनकर तैयार होंगे ना, इतने ज़्यादा टेस्टी लगे लगेंगे कि आप इसे हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे। तो इस तरीके से बराबर चलाते हुए हमें इसे पकाना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे दो से तीन चम्मच फ्रेश मलाई, जो घर में हम दूध से निकालते हैं वही मलाई यूज़ करेंगे। अब भाई baegan corma बन रहा है, कोरमा में थोड़ी सी चीज़ें ज़्यादा जाती है पर बहुत अच्छा टेस्ट देती है। अब मलाई डाल दी है और इसे भी मसालों के साथ मिला लेंगे और इसे भी अच्छे से पकाएंगे। अच्छे से मिलाएंगे ताकि ये बिल्कुल भी मसालों के साथ सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मिल जाए। अब मलाई डाल दी है, मलाई में उबाल आने लगा है तो साथ में डाल देंगे कस्तूरी मेथी ताकि इसका भी फ्लेवर मसालों के साथ अच्छे से आ जाए। अब हमने ना इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था और इसे हम ढककर पकाएंगे।
ढककर पकाएंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से तेल को छोड़ दे। और ये देखिए कुछ इस तरीके से बढ़िया से मसाला बनकर तैयार है। तो इसमें हम baegan डाल देंगे। जो baegan को हमने फ्राई करके रखा था वो baegan डाल देंगे और इन्हीं मसालों के साथ एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले का टेस्ट baegan के अंदर तक जाए। और ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। आप देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा ये डिलीशियस लग रही है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है, मसालों को, मसालों के साथ baegan को अच्छे से भूना है। अब इसमें डालेंगे आधा कप के जितना पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमें ना थोड़ी सी इसकी थिक ग्रेवी रखनी है। अगर आपको पतली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी बढ़ा सकते हैं। अब इसे पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे और पाँच से सात मिनट के बाद इसे हम देखेंगे तो ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अभी ये ग्रेवी थोड़ी सी ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा पतली है, लेकिन ये पतली नहीं है। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और जैसे ये ठंडी होगी वैसे वैसे ये बहुत ही ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारी सुपर टेस्टी baegan ki sabji बनकर तैयार है। एक बार मेरे इस तरीके से baegan corma बनाकर देखिएगा, सच में ये आपकी भी फेवरेट हो जाएगी। इतनी ज़्यादा ये टेस्टी लगती है और सच में मुझे पर्सनली baegan खाने बहुत ज़्यादा पसंद है और ये कोरमा की सब्ज़ी एकदम गज़ब की बनी थी। तो एक बार मेरे इस तरीके से baegan ki sabji ज़रूर से ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक।